काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, चलो ऐसे कि निशान बन जाए। My dear, काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, चलो ऐसे कि निशान बन जाए। ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है my dear, ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है, पर आप ऐसे जियो कि मिसाल बन जाए, पर आप ऐसे जियो कि मिसाल बन जाए। तो my dear, आप सभी का फिर से TVL Coaching के इस सीट पर हमें बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल देखकर अनुमान लगा लिए होंगे कि इस वीडियो में जो है हम लोग Day 2 अर्थात बिहार ITI entrance exam को देखते हुए हम लोग डे वन Day 2 ऐसे करते हुए सीरीज चला रहे हैं। तो Day 2 आज का सेशन होने वाला है और इस Day 2 वाले सेशन में हम लोग गुणनखंड जो फैक्टर वाला चैप्टर है, इसमें जो भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछ लिए गए हैं बिहार ITI entrance exam में, उन सारे क्वेश्चन को करने वाले हैं। अर्थात गुणनखंड के जो भी आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बनते हैं, बन जाते हैं, उन सारे क्वेश्चन को इसमें हम लोग देखने वाले हैं। अर्थात पाँच छः क्वेश्चन है, पाँच ही छः क्वेश्चन जो है हमको मिल पाया है, तो उसी पाँच छः क्वेश्चन को देखेंगे कि गुणनखंड के चैप्टर से कैसे कैसे बिहार ITI entrance exam में अब तक क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। तो I hope आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि ये भी सेशन जो होने वाला है आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसमें भी जो हम लोग क्वेश्चन लेके आए हैं वो भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया ही क्वेश्चन है। तो चलिए आज का यह सेशन शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, सेशन को शुरू करने से पहले आपसे हमेशा की तरह एक प्यारा सा विनम्र रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले और भी अदर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा और आप आसानी से हमारे हर वीडियो को देख पाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं आज के इस सेशन का गुणनखंड का first of all first question क्या है और क्या बोल रहा है। तो my dear, आप first of all first question screen पर देख पा रहे होंगे। तो आपको क्या है, क्या बोल रहा है, A cube plus A square plus two A plus eight के गुणनखंड है। अर्थात एक जो है इक्वेशन टाइप का एक गुणनखंड जो है दे दिया है और उसका जो दो या तीन गुणनखंड होते हैं वो क्या है वो आपसे फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। तो my dear, आपको दे रखा हुआ है क्या, ए क्यू दे रखा हुआ है, ए क्यू प्लस क्या दे रखा हुआ है my dear, A square, उसके बाद टू ए प्लस में एट, और इसका गुणनखंड निकालने के लिए बोल रहा है। तो इसका गुणनखंड निकालना है और आपको अलग अलग चार ऑप्शन में चार जो है गुणनखंड दे रखा हुआ है, तो उसी में से कोई एक जो है गुणनखंड सही होगा। तो इसको हम लोगों को इसका गुणनखंड निकालना है चूंकि, तो हम इसका गुणनखंड कैसे निकालेंगे वही यहाँ पे हम लोगों को सीखना है। तो my dear, इसको कैसे निकालेंगे, हम क्या करते हैं, इसमें तो ये द्विघात समीकरण यदि रहता, यदि द्विघात समीकरण के रूप में रहता तो हम लोग क्या करते, उसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़कर और वहाँ से गुणनखंड निकाल लेते।
लेकिन ये द्विघात समीकरण के रूप में नहीं है, ये क्या है, त्रिघात समीकरण के रूप में है। तो इसको हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, इस तरह नहीं ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक तरह से कॉमन लेकर इसको सॉल्व करेंगे और इसको गुणनखंड के रूप में चेंज करेंगे, परिवर्तित करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर लेते हैं, ये ए क्यू के पास ये ए क्यू और इस एट को एक साथ ले लेते हैं। ये ए क्यू और ये एट जो है आठ, इसको दोनों को एक तरफ ले लेते हैं, एक साथ ले लेते हैं। तो ए क्यू और एट लिख दिया। अब ये बचा ये और ये बचा, तो हम इसको एक साथ A square plus two A लिख दिए, ठीक है। हमने कुछ भी नहीं कहा किया है यहाँ पे, हमने क्या किया है कि लास्ट वाला आठ जो है उसको हम ए क्यू के नज़दीक ला कर रख दिए हैं। यहाँ पे जोड़े या फिर यहाँ पे जोड़े, बात एक ही हुआ। यहाँ पे प्लस आठ लिखे, फिर यहाँ पे या, या फिर यहाँ पे आठ लिखे प्लस में, बात एक ही होता है my dear, कोई चेंजिंग वगैरह नहीं होता है, सिर्फ हम लोग का चिन्ह सेम होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिएगा तो ये हम लोगों को क्या देख रहा है, दिख रहा है, यहाँ पे ए क्यू है, ठीक है। हम इस आठ को क्या लिख सकते हैं, दो का पावर तीन लिख सकते हैं my dear, दो का पावर तीन लिख सकते हैं कि नहीं, दो के पावर तीन लिख दिया। उसके बाद प्लस में ए स्क्वायर है और प्लस में टू ए है, ठीक है। थोड़ा सा और इसको आगे बढ़ाएंगे तो हमारा आंसर I hope कि यहाँ पे आ जाना चाहिए। तो यहाँ पे दो जो है ए क्यू और टू, टू क्यू के रूप में यहाँ पे दिख रहा है, ये क्या है, ए क्यू और टू क्यू है ना। तो ये क्या किसके रूप में दिख रहा है, A cube plus B cube के रूप में दिख रहा है my dear, A cube plus B cube के रूप में दिख रहा है। तो हम लोग क्या कर देंगे, इसका फॉर्मूला डायरेक्ट यूज कर लेंगे। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है my dear, A plus B एक बार जोड़ देते हैं, आई इंटू में क्या होता है A square minus A B और प्लस में बी स्क्वायर, यही तो होता है इसका फॉर्मूला। तो इसी, इसी के जो है सूत्र पे ये बैठ रहा है, तो हम लोग इसी के फॉर्म में इसको, इसके फॉर्म में इसको तोड़ देंगे। तो यहाँ पे कैसे तोड़ेंगे, ए प्लस बी अर्थात ए ये हो गया और बी ये था तो यहाँ पे बी हो गया, तो ए आप प्लस में यहाँ पे बी का काम क्या कर रहा है, दो कर रहा है, तो यहाँ पे दो जोड़ देंगे, ओके। अब उसके बाद क्या होगा, ए स्क्वायर होगा, तो ए स्क्वायर हो गया। उसके बाद माइनस में क्या होगा, ए बी अर्थात ए बी यानी कि two A, two A, A A है, उसके बाद बी क्या है, दो है तो दो, तो माइनस टू ए, उसके बाद प्लस में बी क्यू, तो बी के स्थान पर दो है तो दो का सॉरी बी स्क्वायर, तो बी के स्थान पर दो है तो दो का स्क्वायर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिएगा तो बच रहा है क्या, प्लस, और ये आपका बच रहा है। तो ये आप यहाँ पे इसको देखिएगा यदि, तो इसमें से यदि देखिएगा तो यहाँ पे ए दो गो है और यहाँ पे एगो ए है, तो इन दोनों में से ए एक कॉमन ले सकते हैं, तो ए एक कॉमन लेंगे यहाँ पे, तो हम लोगों का क्या बचेगा, यहाँ पे ए बचेगा my dear, और उसके बाद यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे टू बचेगा। I hope कि आप यहाँ पे अंडरस्टैंड कर पा रहे होंगे my dear. अब यहाँ पे थोड़ा सा और इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये दो गुणनखंड के रूप में टूट गया है।
यहाँ पे दो गुणनखंड के रूप में टूट टूट गया है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे ए प्लस बी और यहाँ पे A plus sorry A plus दो और ए प्लस दो दोनों यहाँ पे कॉमन मिल रहा है कि नहीं, दोनों ये चूंकि दोनों गुना गुना के रूप में है और ये भी तो ए और ए प्लस टू दोनों गुना के रूप में है, तो इन दोनों में से कॉमन क्या मिल रहा है, ये ए प्लस टू और ये ए प्लस टू दोनों कॉमन मिल रहा है, तो हम लोग क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे। तो ए प्लस टू यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं, उसके बाद बचेगा क्या, यहाँ पे ए प्लस टू कॉमन ले लिए तो यहाँ पे क्या बचा, सिर्फ यही ना बचा, A square minus two A plus four, यही तो बचा। अब उसके बाद क्या बचा है, यहाँ पे क्या बचा है माय डियर, यहाँ पे आपका बचा है ए, सिर्फ ए बचा है तो ए लिख दिए। अब यहाँ पे थोड़ा सा और इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं ए प्लस टू है तो ए प्लस टू है, ठीक है। अब यहाँ पे ए स्क्वायर हो गया, ए स्क्वायर हो गया। अब यहाँ पे माइनस टू ए है और यहाँ पे एगो प्लस ए है, तो ये माइनस टू ए और एक ए क्या हो जाएगा, घट कर जोड़कर घटाकर वगैरह जो भी है वो करते हैं तो प्लस वाला सिंबल यदि जो अंक बड़ा होगा उसी का चिन्ह होगा। तो अंक क्या बड़ा है, टू ए बड़ा है कि ए को ए बड़ा है, टू ए बड़ा है तो इसका चिन्ह क्या है, माइनस है, तो इसलिए माइनस होगा। और बड़े अंक वाले में से छोटे अंक को घटा लिया जाता है। ये क्या होता है, जोड़ का नियम कहता है। जब भी हम चर और अचर को एक साथ लेकर चलते हैं तो जोड़ का नियम क्या पढ़ते हैं, जोड़ का नियम में यदि चिन्ह अलग अलग होता है तो जो अंक बड़ा होता है उसी का सिंबल लिखते हैं और उसके बाद जो है बड़े अंक वाले में से छोटे अंक को घटा लेते हैं। तो टू ए में से ए घट जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो क्या बचेगा, ए बचेगा सिर्फ। और यहाँ पे अब क्या बच रहा है, सिर्फ फोर ही तो बच रहा है, सिर्फ फोर ही बच रहा है। अब ये आप यहाँ पे देखते हैं, देखिएगा तो यहाँ पे आपका ऑप्शन मैच करना चाहिए। अब आप ऑप्शन चेक कीजिएगा तो यहाँ पे ए प्लस टू इंटू में A square minus A plus four के रूप में कोई ऑप्शन दिख रहा है। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है, सेम यही ऑप्शन बी में देख रहा दिख रहा है, इसलिए आपका option number B will be correct answer हो जाएगा। तो यही तो आपका गुणनखंड इसका इसके रूप में चेंज करने के लिए बोल रहा था। तो थोड़ा सा इधर उधर करके आपको दे देता है एग्जामिनर क्वेश्चन को, लेकिन आपको थोड़ा सा वहाँ पे दिमाग का यूज करना होता है, क्योंकि आठ यहाँ पे बाद में लास्ट में दिया है, तो यहाँ पे आप जल्दी से जो यदि आपका प्रैक्टिस नहीं है तो आप आठ को एक साथ लिख कर कर सकते हैं, नहीं, लेकिन यही आपका ये वाला इक्वेशन दिया रहता तो आप आसानी से देखते। तो यहाँ पे ए क्यूब आए आठ, तो आठ का क्या लिख सकते हैं, दो का क्यूब लिख सकते हैं, उसके बाद चेंज करके हम लोग आराम से ज्ञात कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा चेंजिंग वगैरह करके आपको एग्जामिनर क्वेश्चन दे देता है। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझे होंगे। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यदि कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बोलिएगा, ओके। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो माय डियर, यदि अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, क्या बोल रहा है, एक इक्वेशन दे रखा हुआ है, सॉरी एक आपका गुणनखंड निकालने के लिए बोल रहा है, इसमें भी गुणनखंड निकालने के लिए बोल रहा है। आपको क्या दे रखा हुआ है, द्विघात बहुपद दे रखा हुआ है, द्विघात बहुपद के रूप में ही है, six S Q X square plus में eleven एक्स और उसके बाद प्लस में थ्री, और इसका गुणनखंड निकालने के लिए बोल रहा है। काफ़ी सिंपल है, आप कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखिएगा ये क्या होगा, छतरी अठारह, अर्थात अठारह यहाँ पे आया, यानी कि ये द्विघात समीकरण है, द्विघात बहुपद है। तो द्विघात बहुपद को हम लोग आप आसानी से अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़कर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, छतरी अठारह। अब इस ग्यारह को ऐसे दो भागों में बांटना होगा कि गुना करने पर अठारह और जोड़ने या फिर घटाने पर इलेवन आना चाहिए। तो यदि आप ये सिक्स स्क्वायर है, सिक्स स्क्वायर रहने देते हैं, यदि आप इस इलेवन को सिक्स, सॉरी सिक्स नहीं नाइन, क्या हो जाएगा नाइन, नाइन और टू में तोड़िएगा तो नौ में दो से गुना कीजिएगा नौ दूना अठारह, और नौ और दो जोड़िएगा तो नौ दो ग्यारह, ये सेटिस्फाई कर गया, अर्थात नौ और दो सेटिस्फाई कर रहा है, नौ एक्स और दो एक्स सेटिस्फाई कर रहा है। और सिंबल क्या रखेंगे, प्लस का ही रखेंगे, क्यों, क्योंकि जोड़ना ही पड़ेगा, क्यों, क्योंकि नौ दूना अठारह हो रहा है तो प्लस में अठारह एक्स स्क्वायर, ठीक है, और नौ और दो ग्यारह, अर्थात प्लस प्लस रहेगा तभी तो ग्यारह होगा, अन्यथा प्लस माइनस रहेगा तो वो तो कम या फिर अधिक हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे नौ जो है ये भी प्लस में रहेगा और दो भी प्लस में रहेगा। उसके बाद प्लस में थ्री है तो प्लस में थ्री। अब इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे आप देखिएगा तो यहाँ पे कॉमन लीजिएगा तो क्या आप कॉमन ले सकते हैं, थ्री एक्स कॉमन ले सकते हैं। थ्री एक्स कॉमन लीजिएगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, सिर्फ टू एक्स बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा, ती थ्री का नौ, थ्री बचेगा। यहाँ पे आप देखिएगा तो यहाँ पे वन आपको कॉमन लेना पड़ेगा, बचेगा क्या, सिर्फ two x plus three. I hope कि आप, आपको गुणनखंड निकालने आता होगा तो ये आपके आप समझ पा रहे होंगे। तो यहाँ पे क्या बच, हो गया आपका, एक गुणनखंड निकल के आएगा ये three x plus one, three x plus one और एक गुणनखंड निकल के आएगा, ये दोनों के बजाय एक लिखते हैं तो इसलिए यहाँ पे टू एक्स प्लस थ्री, तो ये आपका गुणनखंड के रूप में निकल के आएगा और यही आपका राइट आंसर होगा। यदि आप ऑप्शन की बात करते हैं तो ऑप्शन भी इसी प्रकार का दिया होगा कोई, चलिए देख लेते हैं ऑप्शन, ऑप्शन, ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन कितना नंबर मैच कर रहा है, थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है, उसके बाद टू एक्स प्लस थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही जो है आपका मैच कर रहा है, इसलिए आपका option number A will be correct answer हो जाएगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो यहाँ पे आपको सिर्फ अभाज्य गुणनखंड इसका निकालने के लिए बोल रहा था, तो आपको अभाज्य गुणनखंड निकालने आता होगा। और ये आपका क्वेश्चन जो है Bihar ITI entrance exam 2008 का जो हुआ था उसमें पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये भी आपको मतलब ये देखना तो प, प, ये होगा ना कि कैसा कैसा क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा पूछता है। तो ये जो है आपका एग्जाम में 2008 का एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारे यदि अगले क्वेश्चन की बात किया जाए तो अगला थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका, इस ये भी जो है आपका यहाँ पे एक बहुपद ही दे रखा हुआ है और उसका गुणनखंड निकालने के लिए बोल रहा है। क्या दे रखा हुआ है, थ्री एक्स स्क्वायर वाई और उसके बाद आगे minus six x y square, उसके बाद प्लस में नाइन एक्स वाई दे रखा हुआ है और इसका गुणनखंड निकालने के लिए बोल रहा है। इसका my dear गुणनखंड निकालने के लिए बोल रहा है। तो जब इसका गुणनखंड निकालिएगा, गुणनखंड निकालिएगा तो काफ़ी मतलब यहाँ पे थोड़ा सा लटर पटर वाला मैटर आ जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो है दो गो दो गो जो है चर दे रखा हुआ है। क्या दे रखा हुआ है? दो गो चर दे रखा हुआ है एक साथ। एक चर रहता है तो आप अभाज्य गुणनखंड की विधि से आसानी से ज्ञात कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे दो गो चर दे रखा हुआ है तो आपको जो है अकॉर्डिंग टू ऑप्शन चलना होगा। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन चलिएगा तो यदि आप ए नंबर को क्या दे रखा हुआ है, x minus x minus two y plus three का होल स्क्वायर, अब इसका होल स्क्वायर तुरिएगा तो तुर कर देखिएगा तो यहाँ पे इसके बराबर आएगा तो ये ऑप्शन आपका सही होगा, अन्यथा नहीं होगा। लेकिन ये वाला नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि यदि आप यहाँ पे देखते हैं, देख रहे हैं तो ये एक्स स्क्वायर आ जा रहा है, एक्स स्क्वायर आ जा रहा है। तो यदि आप इसका स्क्वायर करेंगे तो ये x का स्क्वायर तो अबे करेगा ना, जब ये x का स्क्वायर आएगा तो ये x का स्क्वायर इसमें कहीं चर्चा किया गया है, अकेले में x square कहीं है, अकेला में x square है नहीं है, तो इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यदि आप इसका स्क्वायर करते हैं तो एक्स स्क्वायर जो है अबे ही करेगा। I hope कि आप यहाँ पे अंडरस्टैंड कर रहे होंगे। ये एक्स स्क्वायर अबे करेगा और एक्स स्क्वायर यहाँ पे कहीं भी इसमें चर्चा नहीं किया गया है, अकेले में, अकेले में एक्स स्क्वायर है इसमें नहीं है, इसलिए नहीं होगा। अब यदि ऑप्शन नंबर दो की बात करते हैं तो दो नंबर ऑप्शन में दे रखा हुआ है क्या, एक्स प्लस टू वाई, दो नंबर ए नंबर है। और यह यदि आप बी नंबर ऑप्शन की बात करते हैं तो बी नंबर ऑप्शन दे रखा हुआ है एक्स प्लस टू वाई का होल स्क्वायर। यदि आप इसको भी चेंज सॉरी इसको भी आप जो है सॉल्व कीजिएगा तो इसमें भी पहले एक्स स्क्वायर अबे करेगा, तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे भी आ गया, यहाँ पे भी था, तो एक्स स्क्वायर वाला तो हो भी नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर का कहीं चर्चा नहीं है। यदि आप डी नंबर ऑप्शन की बात करते हैं तो डी नंबर ऑप्शन आप देखिएगा तो यहाँ पे x plus three minus x plus y minus three, x plus y minus three का होल स्क्वायर है। तो यहाँ पे भी तो आप यदि इसका होल स्क्वायर जो है निकालिएगा तो यहाँ पे भी तो एक्स का स्क्वायर होगा, यानी कि यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर आएगा। तो ये एक्स स्क्वायर का जो है यहाँ पे भी चर्चा नहीं है, यानी कि ये वाला एक्स स्क्वायर जिस जिस ऑप्शन में आएगा अकेले में एक्स स्क्वायर, वो वाला ऑप्शन कतई नहीं होगा। तो यदि आप सी नंबर ऑप्शन की बात करते हैं और सी नंबर ऑप्शन को चेक कीजिएगा तो सी नंबर ऑप्शन में दे रखा हुआ है क्या, थ्री एक्स वाई इंटू में x minus two y plus three. और यदि आप इसको सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करिएगा तो क्या होगा, थ्री एक्स वाई में एक्स से गुना कीजिएगा तो थ्री एक्स स्क्वायर वाई आ गया, माइनस में थ्री एक्स वाई में टू वाई से गुना कीजिएगा तो तीन दूना छः एक्स वाई का होल स्क्वायर आ जाएगा। उसके बाद थ्री एक्स वाई में थ्री से गुना कीजिएगा तो थ्री का नौ एक्स वाई आएगा, जो कि आपका सेम टू सेम आपका क्वेश्चन में बोल रहा था और यही सेम टू सेम मिल रहा है, इसलिए आपका option number C will be correct answer हो जाएगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। आपको इस क्वेश्चन को बनाने के लिए जब भी दो चर एक साथ दे दिया जाए तो आपको बाई ऑप्शन ही जो है चलना होगा और बनाना होगा।
ओके, तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो my dear, यदि इस गुणनखंड वाले जो है चैप्टर के लास्ट लास्ट हमको फोर ही क्वेश्चन my dear मिला था, इसलिए हम फोर ही क्वेश्चन आपको करा रहे हैं, ठीक है। जितना ही जितना क्वेश्चन हमको प्रीवियस ईयर का मिल पा रहा है उतना ही हम क्वेश्चन आपके सामने ले रहे हैं, ले ला रहे हैं। यदि हम चाहें तो इसका जो है जो थोड़ा सा समय बढ़ाने के लिए अपने से भी कोई भी कहीं से भी क्वेश्चन उठाकर आपको दे सकते हैं, लेकिन नहीं, आपको पूरे प्रूफ के साथ हमको क्वेश्चन देना है, इसलिए हम जो है इसमें हमको चार ही क्वेश्चन मिला है, इसलिए आपके सामने चार ही क्वेश्चन को रखते हैं। और ये जो क्वेश्चन आने वाला है अभी जो कराने वाला है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको भी आप गौर से देखिएगा। ये क्वेश्चन जो है आपका दो हज़ार आठ I T I entrance exam जो हुआ था इस उसमें ही ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। क्या बोल रहा है, के का मान क्या है यदि आपको इतना का एक गुणनखंड इतना है, अर्थात आपको यहाँ पे एक जो है बहुपद दे रखा हुआ है, के का पावर एट, सॉरी एक्स का power eight, sorry sorry my dear, sorry my dear, I really sorry, x का पावर एट प्लस के एक्स का पावर थ्री, उसके बाद माइनस में टू एक्स दे रखा हुआ है, उसके बाद प्लस में वन। और इसमें इसका जो है, इसमें जो ये के है, ये इसी के का मान फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है कि इसका के का मान क्या है वो आप बताइए। लेकिन इसका एक गुणनखंड जो है, इसका इस पूरे का एक गुणनखंड जो है आपको x plus one के रूप में दे रखा हुआ है, x plus one के रूप में दे रखा हुआ है। कुछ भी नहीं करना है my dear, क्या करना है, डायरेक्ट आप इस, इस ये जो इसमें जो के का मान फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है इसको आप जीरो के बराबर कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका x plus one जो एक गुणनखंड दे रखा हुआ है इसको भी आप जीरो के बराबर कर लीजिएगा और यहाँ से जो है आप एक मूल ज्ञात कर लीजिएगा। कैसे ज्ञात कीजिएगा, आप यहाँ पे देखिएगा तो x plus one equal to zero हो गया, तो x इधर आने देंगे और वन को उधर भेजेंगे तो माइनस वन हो जाएगा, अर्थात x का एक मान तो आपको पता चल गया ना जी, और वही एक मान तो मान ही तो जो है आपका एक मूल है ना। तो यहाँ पे x का एक मान आपको मालूम चल गया माइनस वन। जब एक मान मालूम चल जाता है तो आपको समीकरण में कुछ भी निकालना होगा, किसी का भी मान निकालना होगा, आप आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अब यहाँ पे x का मान आपको माइनस वन चूंकि निकल गया तो आप डायरेक्ट यहाँ पे x के जगह पे माइनस वन पुट कर लीजिए और यहाँ से k का मान ज्ञात कर लीजिए। तो माइनस वन यहाँ पे पुट करेंगे x के जगह पर तो एक माइनस वन का पावर एट हो जाएगा, प्लस में k इंटू माइनस वन का पावर थ्री माइनस में two into minus one, x के जगह पर माइनस वन रखना है चूँकि यहाँ पे वन है तो वन इक्वल में जीरो। ओके, अब थोड़ा सा और इसको आगे बढ़ाएंगे तो my dear यहाँ पे माइनस वन का पावर एट, जब भी माइनस वाले का पावर सम में आता है, सम में रहता है तो उसका जो चिन्ह हो जाता है वो प्लस हो जाता है। क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। ये माइनस में वन है तो क्या हो जाएगा, प्लस में वन हो जाएगा, प्लस ये के इंटू माइनस वन का क्यू। तो ये यदि आपका माइनस वाले का पावर यदि विषम में आए, विषम में आए तो वो चिन्ह माइनस में ही रहता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस वन होगा, तो माइनस वन में कैसे गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस के हो जाएगा। आई होप कि आप यहाँ पे समझ पा रहे होंगे। यहाँ पे आप देखिएगा तो टू इंटू माइनस वन, तो दो में माइनस वन से गुना कीजिएगा तो माइनस माइनस दो आएगा, और माइनस दो और यहाँ पे पहले से माइनस है तो माइनस माइनस प्लस दो हो जाएगा। अब उसके बाद प्लस वन में है लास्ट में तो प्लस वन इक्वल में जीरो है तो इक्वल में जीरो। अब यहाँ पे आप देखिएगा तो ये वन, ये दो, तीन, एक, चार, क्या हो गया माइनस के अब प्लस में चार आया इक्वल में जीरो। यहाँ से आप देखिएगा तो माइनस के और इस चार को उधर भेजिएगा तो माइनस चार हो जाएगा इधर, ये माइनस और ये माइनस दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ से आपका के बराबर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, जो कि आपका राइट आंसर होगा। यदि आप ऑप्शन की बात करते हैं तो इसका ऑप्शन जो है डी नंबर ऑप्शन में फोर दे रखा हुआ है, इसलिए आपका option number D will be correct answer होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो यहाँ पे इस तरह का जो भी क्वेश्चन दिया जाएगा तो आपको क्या करना है, वहाँ से डायरेक्ट एक्स का मान जो है निकाल लेना है, जो आपका एक मूल होगा, और उस मूल को डायरेक्ट एक्स की जगह पे पुट करके वहाँ से के ए बी सी डी जो भी का मान निकालने के लिए बोलेगा वो आप निकाल लीजिएगा। तो चलिए आज का ये सेशन यहीं पे अंत करते हैं। चूँकि इसमें हमको गुणनखंड वाले चैप्टर में काफ़ी कम जो है क्वेश्चन मिल पाए हैं, इसलिए जो है हम इतना ही क्वेश्चन आपको करा रहे हैं। लेकिन ये भी, इसको भी देखकर आप अनुमान लगाइए कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाते हैं, और इसी के ही अकॉर्डिंग जो है आप प्रीवियस ईयर या फिर कोई भी सेट वगैरह मार रहे हैं तो इन सारे क्वेश्चन पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखें। ओके, तो इस सेशन का यहीं पे अंत करते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। तो माय डियर फिर से एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि आने वाले और भी अदर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा। और हाँ दोस्तों, यदि आप हमारे मोटिवेशनल लाइन को सुने हैं स्टार्टिंग में ही तो कैसा लगा, कितना अच्छा लगा और उससे आपको कुछ मोटिवेशन मिली या नहीं, नहीं मिली, आप कमेंट बॉक्स में उसके अकॉर्डिंग जो है राय ज़रूर दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए आज का ये सेशन अंत करते हैं। जय हिंद, धन्यवाद।